आज हम बनाने जा रहे हैं सबकी फेवरेट मिठाई चेना मुर्की जिसे की बनाना बहुत ही असान है और घरपे बहुत असानी से इसे बनाया जा सकता है और बहुत तम समय में ये बन जाती है तो चलिए ये मिठाई बनाना शुरू करते हैं अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगे हमारे वीडियो को लाइक किजिए, शेर किजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए यह हमने 200 ग्राम फ्रेश पनीर लिया है और उसके ऐसे छोटे स्केर पीसीज काट लिये पीसीज एक जैसे होने चाहिए, ना ज़्यादा छोटे ना ज़्यादा बड़े, सबसे पहले हम चाष्णी तयार कर लेंगे, हमने एक नॉन्स्टिक पैन लिया है, गैस को हमने फिल्कुल लोग पे रखा है, इसमें एक कप चीनी डालेंगे, और आधा कप पानी डालेंगे और चीनी को मेल्ट होने देंगे, और पर्ची लगा ठाथ चलाएंगे, गैस को भी हमने लोग पे रखना है, चीनी अच्छे तरह से डिजॉल्व हो गई है, अगर डिजॉल्व होने के बाद आपको पानी थोड़ा मेला लगे, चीनी गुला हुआ पानी, तो आप इसमें 2 टेबल स्पून दूद डालके, जो उपर जाग आएगी, उसको निकालके साफ कर सकते हैं, तो आपकी चाशनी साफ हो जाएगी, अब हम गैस को मीडियम पे कर देंगे, और इसे एक तार की चाशनी बनाएगे, ये हाफ टी स्पून इलाइच्छी पाउडर है, ये भी केवडा या रोज वाटर भी डाल सकते हैं, गैस को हमने मीडियम पे कर दिया है, फट्ची को लगा तार चलाने है, और इसे तक तक पकाने है, जब तक एक तार की चाशनी ना बन गए, हमारी चीनी साफ थी, इसलिए हमें दूद डलने की ज़रूरत नहीं पड़ी, हमारी च और ये पनीर भी डाल देंगे, अब गैस को फिर से मीडियम पे कर देंगे, और कड़्ची लगा तार चलाएंगे, तो ही ये चीनी पनीर के ऊपर पोट होगी, और इसे तब तक चलाना है, जब तक ये चीनी थोड़ी गाड़ी ना हो जाए इसे लगा तार स्टर करते रहना है, जब तक चाशनी गाड़ी नहीं उजागती, जबने की कंसिस्टनसी में नहीं आजगती चाशनी जबने की कंडिशन में आ गई है, यदिके इसका कलर भी दुदिया हो गया है, अब गैस को बंद कर देंगे, और इसे नीचे उतार लेंगे पैन को अब इसमें लगातार कच्छी चलाते रहना है, ताकि चीनी अच्छे से पनीर के उपर कोट हो जाए, और जो एक्स्ट्रा चीनी है, वो अलग हो जाए चिन्नी काफी गाड़ी हो गई है चाशनी इसकी और अच्छे से इसके उपर कोट हो रही है अभी और इसको अच्छे से स्टर करेंगे सारे पनीर के टुकड़ों पर चिनी देखे अच्छे से कोट हो गई है और जो एक्स्ट्रा चिनी थी वो अलग हो गई है अब हम इसके पीसीज एक बोल में निकाल लेंगे यह देखे कितने अच्छे से कोट हुई है हमारी छेना मुल्की तयार है जो यह चिनी बचवे हैं इसका आप दुबारा यूज कर सकते हैं चाय में इसे डाल सकते हैं या दुबारा छेना मुल्की बनानी हो तो उसमें भी यह चिनी यूज कर सकते हैं और किसी भी काम के लिए चिनी जिस हलवा बनाना होए तो उसमें यूज कर सकते हैं तो ये रही हमारी आज की रस्पी छेना मुर्की देखा इसे बनाना कितना असान है और बहुत कम समय में ये बन जती है तो आप इसे जरूर ट्राइ किजिए और हमें अपना फीडबेक दीजिए थैंक्स फॉर वॉचिंग